हाई हलो एंड नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों स्पाइसे प्लेटर कुकिंग चैनल में मैं किंजल जोशी एक बार आप सभी काफिर से स्वागत करती हूं दोस्तों आज हम साउथ इंडियन तड़के वाली आलो की चटपटी सी सबजी बनाने वाले हैं तो आईए से बनाना शुरू करते हैं गैस पर मैंने एक पैंच अड़ा दिया है इसके अंदर अब मैं दो टेबल स्पून कुकिंग ओयल को ले रही हूं आईल हमारा हलका सा गरम हो जाए फिर एक चमच चना डालाइट कर देंगे आधी चमच उड़त की डालाइट करेंगे और दोनों दालों को अच्छे से साटे कर लेंगे अब इसके अंदर मैंने दो कटी होई हरी मिर्च ले लिए है और कुछ कड़ी पत्ते भी ले लिए है सारे तड़के को बहुत अच्छी तरह से गुल्डन ब्राउन होने तक हमें साटे करना है ये देखिए हो चुका है अब इसके अंदर मैंने एक कटा हुआ हरा प्यास लिया है प्यास को भी हमें अच्छी तरह से गुल्डन ब्राउन होने तक साटे कर लेना है अब इसके अंदर मैंने आधी चमच हल्दी पाउडर एड़ किया है तड़के को अच्छी तरह से साथे करते रहना है दोस्तों हमें इसकी बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है अब मैंने चार उबले हुए आलू लिये थे मीडियम साइज के उसको मैंने मैश कर लिया था उसे एड़ कर दिया है अगर आप आलो के पीसिस करना चाहो तो पीसिस भी कर सकते हो अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आप सारी चीजों को स्वाद अनुसर नमक अड़ कर देंगे और सभी चीजों को बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे दोस्तो इस South Indian आलो की सब्जी को आप डोसा के साथ भी सर्व कर सकते हो और पूरी और पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हो हमारी सब्जी अब बनकर रेडी है तो उम्हेद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको जरूर पसंद आई होगी तो लाइक और शेयर करना पिलकुल ना भूलियेगा मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वन में तिल देन टेक केल बबाई एंड थैंक यू फा वाचिंग